मध्य प्रदेश सहित राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को मिली करारी हार के बाद जहां कांग्रेस को बाहर के लोग आलोचना का शिकार बना रहे हैं, वहीं कांग्रेस के भीतर के लोग भी निशाना साध रहे हैं। अब ताज़ा बयान आचार्य प्रमोद कृष्णन का सामने आया है, जिसमें वे कांग्रेस और विपक्ष पर ही सवाल खड़े कर रहे हैं। कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णन ने कहा कि देश में विपक्ष प्रधानमंत्री Narendra Modi की आलोचना करते करते देश और हिंदू धर्म की आलोचना करने लगा है। इसी वजह से देश की जनता ने विपक्ष को और कांग्रेस को नकारना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि ये नतीजे बताते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी की आलोचना तो ठीक है, लेकिन देश की आलोचना और धर्म की आलोचना बंद कर दीजिए। सुनिए आचार्य प्रमोद कृष्णन का ये बयान जो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है और इस बयान को कहा जा रहा है कि ये कांग्रेस के भीतर ही आलोचना के बड़े सुर प्रकट कर रहा है। हालांकि आचार्य प्रमोद कृष्णन ये पहली बार नहीं कह रहे हैं, वो छह महीने से लगातार कांग्रेस पर ही निशाना साधते आ रहे हैं।
बीजेपी की सरकार को हटाना, लेकिन अफसोस की बात यह है कि Narendra Modi से विपक्ष इतनी नफरत करता है, मोदी से नफरत करते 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 वो ये भूल गया है कि वो भारत से नफरत करने लगा है। मोदी अगर नई संसद का निर्माण करें तो उसका विरोध, धर्मदंड स्थापित करें संसद में सेंगोल के रूप में उसका विरोध, आ, अगर किसी ट्रेन का नाम वंदे भारत रख दें उसका विरोध, नमो भारत रख दें उसका विरोध। मोदी की आलोचना करो, कौन रोकता है? प्रधानमंत्रियों की आलोचना हुई है और होती रहनी चाहिए। लोकतंत्र की खूबसूरती है कि प्रधानमंत्री के फैसलों की आलोचना होनी चाहिए, लेकिन प्रधानमंत्री से नफरत करना ठीक नहीं। नमो भारत का मतलब क्या है कि भारत को नमन, लेकिन नमो भारत का भी विरोध। तो मुझे लगता है कि मोदी से नफरत करता करता विपक्ष इतना कंफ्यूज हो गया है कि वो भारत की संस्कृति, भारत की सभ्यता, सनातन सबसे नफरत करना शुरू कर दिया है। कि इंटरनेशनल इश्यूज पर भी हमारी राय अलग-अलग है, हमें देश के साथ खड़ा होना चाहिए। जब इंदिरा गांधी जी ने फैसला लिया था पाकिस्तान के दो टुकड़े करने का, तो घोर विरोधी थे अटल बिहारी वाजपेयी जी। उन्होंने इंदिरा गांधी का समर्थन किया था, दुर्गा कहा था। हम आपस में खूब लड़ें, लेकिन जहां सवाल राष्ट्र का हो वहां हमें भारत के साथ खड़ा रहना चाहिए।